कि आपको कॉंग्रेस का साथ छोड़ देना चाहिए क्योंकि कॉंग्रेस वो पाड़ती है जो केबल अपना उन्नू सीधा करती है यहाँ पर आप देख सकते कि उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस को उतनी सीटे हासिल नहीं हुई तो वो यह कहते ही दिखाई दिए कि उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस जितनी भी सीटों पर जीत हासिल करती हुई दिखाई दिए उसमें वो अपने वोट बैंक से नहीं बलकि आपके यानि कि आपका जो मुटसलिम वोट बैंक है उसको अपनी और खीचने का प्रयास कर रही तो ऐसे में आप सतर्क हो जाईए साब्धान हो जाईए तो यही कहा जा सकता है अशुरती कि उत्तर प्रदेश में भारते दिंटा पार्टी को कही ना के अपनी गल्थियों का हसास हुआ है तो आsmोले विदान सबस्वाचिना में भारते दिनता पार्टी भी उट सभी मु बारे में जन्रणीतियों के तहत उत्तर प्रदेश में इस वाराजाद जीत दर्च कर चुके हैं लेकिन अब उचनाव में चंदरशेखार आजाद आखिर किस रणीती के साथ चलने जा रहे हैं ये बड़ा सवाल लगातार खड़ा हो रहे हैं इसी बीच अब लगातार खबरो कहीं बनी है कि चंदरशेखार आजाद को उनकी पार्टी को कारकरताओं को साथने के लिए विपक्ष तमाम तरह के रणीतिया बना रहा है यसी बीच सूतरों के हबाले से खबर कहीं न कहीं ये कहती हैं और तमाम अटकलों पर खबर कहीं न कहीं इस बात पर टिकीम ही हैं कि श्यादव राहूल गांधी और प्रियंका गांधी कही ना कही चंदर शेखर आजाद को साधने के लिए तवाम तरह के प्रयासों में जुट चुके हैं सवाल उठता है कि क्या चंदर शेखर आजाद ने जो अलही में ये ऐलान बड़ा ऐलान कही ना कहीं करा था शाली मौलूद शाली क्यास्तिती देखती है उठतर प्रदेश में आप जिससाब से विपक्ष के साथ गडबंदन को कही ना कहीं चंदर शेखर आजाद ने करने से इंकार कर दिया है ना के विपक्ष बलकि एंडिया के साथ भी आप देखें गडबंदन की रहा में आजाद नहीं चलनना चाहते हैं एकला चलो की रहा पर चलनना चाहते हैं क्यास्तिती देख रहे हैं यूपी में आने वाले उप्चुनाव के लिए उत्तर प्रदेश में जो उप्चुनाव होने वाले हैं उसमें आशुरती यही लगता है कि यहां पर अब जितनी भी पार्टियां मैदान में उत्री हैं कहीं ना कहीं सभी पार्टियां एक दूसरे को टक कर दे रही हैं यहां पर सिर्फ हम बात करेंगे अगर बहुजन समाज पार्टि की तो वही थोड़ी पिछड़ती हुई दिखाई दे रही है क्योंकि बीते लोग सभा चुनाव में उसी का जो जनाधार है वो खिसकता हुई दिखाई दिया एक भी सीठा से नहीं कर पाई लेकिन इसके अलावा बाकी जितनी भी पार्टियां यहां पर मैदान में हैं वो कहीं न कहीं अब एक दूसरे को काटे की ठकर देती हुई दिखाई देंगी चंद शेकर आजाद को लेकर अगर खासकर की बात की जाए तो नगीना से जीत हासिल की चंद शेकर आजाद रावर्ने बीते लोग सभा चुनावों में जिसके बाद उनके हौसले जो हैं वो बुलंद हो चुके हैं और उन हौसलों के चलते उन्होंने ये बड़ा एलाम कर दिया है कि वो जितने भी राज्यों में में विधांसवा चुनाव होंगे सब में भागीदारी करेंगे अपने उमीद्वारों को मैदान में होता रहेंगे और कहीan न कहीं उनका यह भी दावा है कि वह जीत भी तो उत्तरप्रदेश की बात की जाए तो अभी अखलेश यादव की पार्टी है वह मचमूत दिखाई दे रही है ऐसे में अखलेश यादव को टकर देना काफी जादा मुश्किल हो सकता है यहां पर भारतीय जिनता पार्टी जो लगातार तयारियां में जुटी हुई है आप दावा कर दिया कि मैं वापस फिर से लोट के आऊंगा है इस तरीके का अगर उनुने बयान दिया तो कहीं न कहीं में कि इस बीतलोमसवाय चुनावों के उनका आत्म विश्वास था वह कहीं जादा था जिसके नतीजे वहां पर सामने नहीं आए जो भीतलोमस बार दे आतिनुत रप्धेश में सोचे थे लेकिन वहीं वह उम्मीदवारों को भी होसले बुलंद करते हुए यह कहते दिखाई दे कि आप निराष मत हो ही है कभी कभार ऐसा हो जाता है आप कभी कभार का सामना भी करना पड़ता है लेकिन इससे हमें निराष नहीं होना है हमें एक बार फिर से डटकर खड़े होना है और प्रधानमंती नरेंदर मोधी जी का जो कहते हैं जो उन्हें निर्णे किया है कि 2047 तक उन्हें भारत को विक्सित जो देश है वो बनाना है तो ऐसे में हमें जीतोड मेहनत करनी होगी हमें अभी से जो अपनी कमर है वो कस लेनी चोड़ेना चाहिए कि कॉंग्रेस वो पाड़ती है जो केवल अपना लू सीधा करती है यहां पर आप देख सकते कि उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस को उतनी सीटे हासिल नहीं होई तो यह कहते ही दिखाए दिए कि उत्तर प्रदेश में का जितनी भी सीटों पर जीत तो आनने वहेले विधान समझ चुनाव में भारते दिनता पार्टी भी उन सभी मुद्धों को इठाएगी जहां पर समाजवादी पार्टी ने उन मुद्धों को उठाया है तो ऐसे भी टक्कर होगी वह काफी जाधा कांटे की हो जाने वाली हो चंदश्विकराजाद रावड दलित वोट बैंक पूरी तरीके से साथ चुके हैं मायावती का जो दलित वोट बैंक है वह खिशकर उनके पास पहुंच चुका है और ऐसे में यह भी लग रहा है कि वह अ आपको यहां पर रोकना चाहूंगे जिससाब से चंदश्विकराजाद निकालनी होती है तो हफ्ते हफ्ते दस बिंग के लिए स्टड़के खाली कर देते हैं लेकर नमास के लिए बीस मिनिट भी आप अदा नहीं कर सकते यह बयान काईना कई क्या मुस्लिम होड बैंक को सा यह बयान अगर हम कहें तो बोड बेंक को साधने के लिए है मिसे अगर हम ध्यान देंस पर तो यह कह सकते कि इससे चंद शिकर अजाद मुस्लिम बोड बेंक को साध हो लेगे सिर्फ एक समुधाए पर निशाना साते वे दिखेंगे यह कहिए जिर्फ एक समुधाए को recipro Project कोोई समेंटिंग कोशिष करेंगे तो बाइक समुधाए हैं वह नाराजगी दिखाते हिए यहाँ और नगीना कोई पर नज़र आ सकते हैं तो आने वाले विदान सभाद चुनावों में इसका जो खामियाजा है वो चंद्शेकर आजाद रावण को भुगतना पड़ सकता है तो इसलिए ये कहा जा सकता है कि चंद्शेकर आजाद रावण को बयान देने हैं वो काफी सोच समझ के दे क्योंकि यहां पर एक भी बयान जो है वो उल्टा पड़ सकता है और ऐसे में यह कहा जा सकते कि आपको आने वाले विदान सभाद चुनावों में या उत्तर प्रदेश में जो दस सीचों पर विदान सभा के उप्चिनाव होने है उस पर भी आपको नुकसान होता दिख सकता है यूपी में आप देखे शा आसर मायवती पर पढ़ता नजर आएगा क्या से देखती है आप मायवती पर तो असल लगातार पढ़ता ही जा रहा है यह आप देख सकते कि 2007 से लेकर लगातार वों उनका जो वोट वेंक है वो खिसकता हुआ अब 9 पीसीदी पर आ गया आप सुमझ सकते कि 9 पीस दी अगर आसर में अगर मायवती सही निर्णय नहीं लेंगी तो एक एक निर्णय भी यहां पर भारी पढ़ सकता है मायवती को यही करना पड़ेगा कि उन्हें इंडिया गडबंधन में शामिल हो जाना चाहिए उन्हे अखलेश यादव के साथ चले जाना चाहिए क्योंकि 2019 में गडबंदन कर लेना चाहिए मायावती को बहुजन समाज पार्टी को आकासान की वापसी तो मायावती करा चुकी है या नहीं ये बड़े सवाल लगातार दाग जा रहे हैं फिलाल अब इस पर आप क्या कहेंगे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको क्या लगता है आने वाले समय में चंदर शेकर आजाद की क्या रणनीती रहेगी हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर अब आपके तबाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे हैं हमारे साथ देखते रहे हैं नेक्स्टाइम न्यूज धन्यवाद